आज की बुक समरी है 55 questions to ask yourself across eight dimensions for a new youth, यानी कि जिसे लिखा गया है मनोज के द्वारा। ये समरी आपको खुद में और आसपास के लोगों में मीनिंग खोजने में आपकी हेल्प करने वाली है। आप सेल्फ डिस्कवरी, सेल्फ इंप्रूवमेंट और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानने वाले हैं। इस समरी में आप ऐसे सवाल पाएंगे जो आपके करियर गोल्स और मौकों का सबसे अच्छा इस्तेमाल करने के लिए आपको हेल्प करने वाले हैं। वो सवाल क्या है और उसका जवाब कैसे देना है, इसे जानने के लिए स्टार्ट करते हैं आज की समरी। लेकिन उससे पहले जानते हैं ऑथर के बारे में। मनोज चिंतम रक्षण एक एंटरप्रेन्योर, कोच और एजुकेटर है। वो पॉजिटिव स्टोर के फाउंडर भी है, जो एक ऐसा स्टोर है जो कि पॉजिटिव वर्कबुक, जर्नल और फिर बहुत सारे बुक्स को बेचती है। वो खास तौर पर ऐसी बुक लिखते हैं जो लोगों को अपनी परेशानियों के जवाब अपने अंदर खोजने के लिए एनकरेज करते हैं। तो चलिए जानते हैं 55 क्वेश्चंस टू आस्क योरसेल्फ। उससे पहले कुछ सवाल, क्या आप खुद को इम्प्रूव करना चाहते हो? क्या आप जानना चाहते हो कि आप खुद को बेहतर बनाने के लिए क्या कर सकते हो? क्या आप अपनी ज़िंदगी के किसी खास हिस्से में एक्सेल्स करना चाहते हो? अगर हाँ, तो यह समरी आपके लिए ही है। इन सभी चीज़ों को और भी बहुत कुछ पाने के लिए हाँ गाइड करने वाली है हमको ये बुक। और सरू सबसे ज़रूरी जो रिश्ता होता है ना, वो हमारा खुद का अपने आप के साथ में होता है। हमको हम हमसे ज़्यादा कोई और मोटिवेट नहीं कर सकता है। अगर आप खुद को बेटर वर्जन बनना है अपना ही, तो आपको स्टार्टिंग से ही खुद को कुछ सवाल पूछने की ज़रूरत है। ये समरी हमको खुद को सवाल पूछने और अपनाने के साथ सफ़र में मदद करने वाली है। ये हमको ये गाइड करेगी कि बेहतर बनने के लिए आपको किस चीज़ की ज़रूरत है। गोल्स अचीव करना तब मुश्किल होता है जब आपको ये पता नहीं होता कि आपको क्या चाहते हैं आप और उसे कैसे पूरा करना है। ये समरी आपको वो दिखाएगी जो आपको कोई खास सफ़र स्टार्ट करने के लिए जानने की ज़रूरत है। और आप खुद के बारे में कितना जानते हो, ये ज़िंदगी में आपके अचीवमेंट पर असर डालता है। आप जितना ज़्यादा खुद को समझेंगे, आप उतने ही ज़्यादा मोटिवेटेड होंगे और ये सब सिर्फ प्रोडक्टिव कैसे बनना है ये जानने पे डिपेंड करता है। मौके और एक्शन साथ साथ चलते हैं। जब आपको कुछ करने लायक मिलेगा तब आप में शुरुआत करने की लगन होनी चाहिए। ये समरी आपको सिखाएगी कि कैसे मौकों को कैसे पकड़ना है और उनका अच्छे से अच्छे इस्तेमाल कैसे करना है। कई बार आपको अपना बेस्ट वर्जन बनने के लिए एक पुश की ज़रूरत होती है और आदतें आपका बहुत ज़रूरी हिस्सा होती है। ये आपके जीने के तरीके के बारे में बताती है। ये समरी आपको बताएगी कि आपकी आदतें आपकी ज़िंदगी पर कितना असर डालती है और इसे बेस्ट तरीके से कैसे इस्तेमाल करना है। खुद को इम्प्रूव करने का तरीका है नई आदतें बनाना। इसके लिए आपको जो भी डायरेक्शन और गाइडेंस की ज़रूरत होगी वो आने वाले चैप्टर में आपको मिल जाएंगे। सही सवाल करना आपको बेहतर बनने के सही रास्ते पर लाएगा। ये समरी के जरिए आप अपना वो हिस्सा डिस्कवर करेंगे जिसके बारे में आपको कभी पता ही नहीं था। अपने होने की सच्चाई का पता लगे और अपने शांत और ज़्यादा हेल्दी रूप को जगाइए।
आगे जानेंगे कि इसे कैसे पाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले चैप्टर से, सेल्फ डिस्कवरी या फिर जिसे हम सेल्फ इमेज भी कह सकते हैं। अपनी बेहतर ज़िंदगी के लिए सही दिशा ढूंढते समय सबसे पहले जो आपको करने की ज़रूरत है वो है खुद को डिस्कवर करना। यानी कि ये लंबा और थकाने वाला सफ़र हो सकता है, लेकिन आखिर में आपकी मेहनत और पेशेंस का आपको फल ज़रूर मिलेगा। बिना खुद को समझे खुद को बेहतर बनाना नामुमकिन है। आपको यह जानने की ज़रूरत है कि आपकी कमियां क्या है और आपको क्या बदलने की ज़रूरत है। पहला फेज है सेल्फ डिस्कवरी, मतलब कि अपने बारे में पता लगाओ। इसमें खुद को और अपने नज़रिए को समझना शामिल होता है। जैसे कि चलिए इस कॉन्सेप्ट को समझते हैं और यकीन मानिए कि इस चैप्टर के ख़त्म होते होते आप अपनी सोच और एबिलिटीज़ के लिए ज़्यादा अप्रिसिएशन और समझ डेवलप करेंगे। सेल्फ डिस्कवरी का मतलब होता है अपने असली रूप का पता लगाना। यह ज़िंदगी के अलग अलग एक्सपीरियंसेस से असली कैरेक्टर को ढूंढना होता है। पहला सवाल जिसका आपको जवाब देना है वो है, आप खुद को कैसे देखते हो, आप अपने लिए क्या नज़रिया रखते हो। आपका लेवल शुरू से ही स्टार्टिंग करना बहुत ज़रूरी है। आप खुद को कैसे देखते हैं यह आप पर आपकी सोच से ज़्यादा असर डालता है। अपने लिए गलत नज़रिया होना आपको अपने पूरे पोटेंशियल तक पहुंचने के लिए रोकता है। इस कारण कभी भी आप शांति से कोई भी चीज़ को नहीं रह कर पाएंगे, ना ही रह पाएंगे और हमेशा खुद को दूसरों के सामने बेहतर दिखाने और अपनी अहमियत प्रूव करने की कोशिश करते ही रहेंगे। खुद को इम्प्रूव करने के रास्ते में खुद को एक्सेप्ट करना भी शामिल है। आप खुद को एक्सेप्ट कर लिए और अपने लिए उस नेगेटिव नज़रिए को छोड़िए जो आपको पीछे खींच रहा है। आप जितनी जल्दी खुद को अपना लेंगे उतनी ही जल्दी आप ज़िंदगी में खुशियाँ खोज पाएंगे। भले ही आपको ये एक रात में ना मिले, लेकिन कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली एक्सरसाइज करने से आप स्टार्ट कर सकते हो। ज़्यादातर लोग अपने बारे में नेगेटिव नज़रिया रखते हैं क्योंकि लोग क्या सोचते हैं वो इसकी चिंता ज़्यादा करते हैं। वो अपनी अहमियत प्रूव करने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि लोग उन्हें जैसे वो है वैसे ही अप्रिशिएट करें और अपनाएं। आपका अपने लिए नज़रिया लोग आपके लिए क्या सोचेंगे इससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। याद रखिए कि इकलौता इंसान जिसे आपको एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है वो आप खुद हैं, और किसी को कभी भी आपको एक्सेप्ट करने मत दीजिए, कहने मत दीजिए। सेल्फ डिस्कवरी आपकी ज़िंदगी के किसी खास पहलू को नहीं दिखाती है, ये आपकी पूरी पहचान का पता लगाने के बारे में है। आप खुद को बेहतर जानने और समझने के लिए कुछ से आठ सवाल पूछ सकते हैं। चलिए उन सभी को देखते हैं। मैं कौन हूँ, या फिर आप ये सवाल पहले भी हज़ारों बार सुना होगा। जब भी कोई आपसे पूछता होगा तो आप अपने बारे में बताने लगते होंगे और अपना नाम बताते होंगे। और इससे पहले कि आप इस सवाल का जवाब देने की कोशिश करिए, थोड़ा रुकिए और सोचने के लिए थोड़ा सा समय लीजिए। आपसे आपका नाम या बैकग्राउंड की इन्फॉर्मेशन नहीं मांगी जा रही है। आपसे पूछा जा रहा है कि आपको क्या लगता है कि आप कौन हैं। आपकी पहचान आपके नाम, काम और अचीवमेंट से बहुत ज़्यादा है। आपके शब्द, सोच और हरकतें बताती है कि आप कौन हो। अगर आप अपनी असली आइडेंटिटी का पता लगाना चाहते हैं तो इन सवालों के जवाब देना आपको सही रास्ते पे ले जाएगा। आपको इसका जवाब देने के लिए समय लग सकता है, लेकिन ये आपको खुद को बेहतर समझने बनने में देता है, हेल्प करता है। आपके तीन टॉप रोल मॉडल कौन है और उनमें आप क्या देखते हो?